नमस्कार, आप देख रहे हैं RASHTRA KHABAR। मैं हूँ आपके साथ ज्योति सिंह। राजस्थान पंचायत राज चुनाव के परिणाम के बाद जनता द्वारा चुने जनप्रतिनिधियों से RASHTRA KHABAR के संवाददाताओं ने की खास मुलाकात। जनप्रतिनिधियों से पूछा, क्या जनता से जो चुनाव में वादे किए क्या वह धरातल में पूरा कर पाएँगे? किन मुद्दों को लेकर लड़ा था चुनाव? सरकारी योजनाओं का लाभ आम जनता तक पहुँचा पाएँगे? जनता से जुड़े मुद्दों को लेकर धरातल पर पहुँचा है RASHTRA KHABAR। देखिए जनता द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधियों की क्या है सोच। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
नमस्कार। RASHTRA KHABAR की टीम आज ग्राम पंचायत कोटड़ी पहुँची है और आज हमारे साथ खास मुलाकात में वहाँ के नवनिर्वाचित सरपंच, ये पूर्व में इनकी मिसेस सरपंच थी, इस बार इनको जनता ने दोबारा चुना है, अभिषेक चौधरी। इनसे हम जानना चाहेंगे इनका जो चुनाव है वो कैसा रहा और किन किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ा है। चौधरी साहब, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सर, आपको जनता ने चुन लिया, इस बार दूसरी बार चुना है, क्या वादे थे इस बार और क्या मसले थे?
मुद्दे तो यही है सर, हमारा तो विकास के मुद्दों पे चुनाव लड़ा था और लोकल लोगों का साथ देने का, बेरोजगारी ख़त्म करने का, यही मुद्दे थे हमारा तो हमेशा साथ देने का।
जी। जी।
हमने पिछले कार्यकाल में भी, हमारे वाइफ का कार्यकाल में पाँच साल में मुश्किल से कोई भी थाने में भी कोई मुकदमा दर्ज नहीं होने दिया।
अच्छा।
लोगों को यहीं बैठ के सुलझाते थे हम, कोई भी मामला हो, चाहे वो ज़मीन विवाद हो, आपस का विवाद हो, यहीं बैठ के निपटाते थे। और विकास के मामले में भी हमने पूरे ज़िले में अग्रणी रहे हम। और हमारा पूरा ओवरऑल अगर बजट बजट मिलाया जाए, जिसमें हमारा हिंदुस्तान जिंक का सी एस आर बजट भी है, पंचायत का बजट है, विभागों विभागों का बजट है, नरेगा का है, सब मिला के हमने बाईस करोड़ का काम हमारी पंचायत में पाँच सालों में करवाया।
जी। क्या बात है,
अपने आप में एक बहुत अनूठा रिकॉर्ड है वो। तो जनता ने हम पे पूरा विश्वास किया और इसी मुद्दों पर हम तो विकास के साथ और लोगों के साथ देने के, बिना भेदभाव के साथ देने के मुद्दों पर चुनाव लड़े और जनता ने पूरा विश्वास जताया।
बहुत अच्छी बात की सरपंच साहब आपने। पिछले पाँच साल के अंदर आपका जोरदार काम रहा और जनता का सहयोग भी रहा। सरपंच साहब, आप पंचायत को क्या मॉडल देना चाहते हो?
पंचायत तो हमारी देखो मॉडल, अब अभी हमारा मुख्य उद्देश्य हमारे क्या है, पास में हिंदुस्तान जिंक का बहुत बड़ा स्मेल्टर कॉम्प्लेक्स है, प्लांट है, तो हमारा अभी मुख्य उद्देश्य रहेगा इसमें पंचायत में कि पानी की जो समस्या है, मीठे पानी का कहीं से भी हमें उपलब्ध करवाना, मीठे पानी की हमारे बहुत समस्या है।
जी।
हमने पिछले कार्यकाल में भी एक साठ लाख को आर ओ लगवाया ग्राम पंचायत में, तो उससे अभी लोग बाग पानी ले जाते हैं।
जी। जी।
लेकिन हमारा मुख्य उद्देश्य ये रहेगा मीठे पानी की व्यवस्था पाइपलाइन के द्वारा, भले वो बागेरी से आए, चिकलवास से आए या फिर मातृकुंडिया से आए, कहीं से भी हमारी पंचायत को मीठा पानी की व्यवस्था, ये हमारा मुख्य उद्देश्य है।
अच्छा। यानी कि आपने कहीं से भी पानी आपको लाना पड़े और आपने जो वादे किए पेयजल से संबंधित वो पूरा करोगे। सरपंच साहब, स्वच्छता को लेके ग्राम पंचायत के अंदर क्या ध्यान दिया जा रहा है और अभी ग्राम पंचायत के अंदर साफ सफाई कैसी है?
स्वच्छता को लेकर हमने अभी हमारे पिछले कार्यकाल में भी स्वच्छता के मामले में अगर आप देखो तो हमारे पंचायत में लगभग पाँच चार राजस्व गांव है और दो तीन मजरे हैं।
जी।
उनमें भी अगर आप अभी घूम फिर के भी अगर देखें तो हमारा स्वच्छता के उद्देश्य आप ये समझो कि किसी भी घर के बाहर आपको कच्चा नहीं मिलेगा। हमेशा पूरी पंचायत में हमने सीसी रोड बना रखी है, नालियाँ बना रखी है।
जी।
और स्वच्छता में मुख्य रूप से समस्या ये आती है कि सरकार की तरफ से अगर परमानेंटली हमें कोई नरेगा में मिले या कोई भी सफाई कर्मचारियों की व्यवस्था मिल जाए या फिर एक साधन मिल जाए।
जी।
हाँ, मुख्य समस्या ये आती है कि हमें साधन नहीं उपलब्ध हो पाता है पंचायत का, जो प्लास्टिक की थैलियाँ वगैरह ये हमेशा नालियाँ में अवरुद्ध कर देती है।
जी।
और ये मुख्य समस्या है, अगर सरकार की तरफ से हमारे ये व्यवस्था हो जाए कि साधन मिल जाए स्वच्छता के लिए तो हम इसको कामयाबी हो सकते हैं कि स्वच्छता के लिए। बाकी स्वच्छता के लिए बराबर हम ठेका देते हैं पंचायत का और कर्मचारी साफ सफाई करवाते हैं हर दो, दो महीने में, तीन महीने में, लेकिन फिर भी बिना साधन के अभाव में ये मुख्य रूप से कारगर नहीं रहता है। इसके लिए भी हम बहुत प्रयास करेंगे।
जो भी समस्याएं थी पिछले पाँच साल के अंदर थोड़ी बहुत बची होगी, इस पाँच साल के अंदर पूरा कराने की कोशिश करोगे आप। ऐसी कोई, ऐसे कोई लोग हैं सर जो पात्र हो और जन कल्याणकारी योजनाएं जैसे प्रधानमंत्री आवास हो, शौचालय हो, किसी भी संबंध में हो, जो भी इस बार वंचित चल रहे हैं कोई पात्र परिवार?
हाँ, कुछ परिवार हैं जो ऐसे वंचित रह गए। हालांकि हमने पिछले भी कार्यकाल में सवा सौ के लगभग पीएम आवास बनाए हैं अपनी पंचायत में और सौ नाम के लगभग हमने प्रपत्र ब में हमने भरवाए हैं और कुछ लोग जो अभी भी वंचित हैं उनके लिए हम कोशिश कर रहे हैं।
जी। जी।
विकास अधिकारी जी से, एस डी एम साहब से हमारी बात हुई है और हम उनमें भी नए नाम जुड़वाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। और हमारा उद्देश्य है कोई भी कच्चा मकान नहीं रहे हमारा, कोई भी शौचालय विहीन नहीं रहे।
जी।
अभी शौचालय में भी जो अगर कुछ नाम बच गए हैं, जो लोग बाहर रहते थे या उनके कुछ भी रहने का ठिकाना नहीं, उनके लिए भी हम पूरा प्रयास कर रहे हैं और कोई भी नाम चुकेगा नहीं।
अच्छा, कोई भी परिवार ऐसा नहीं रहेगा जिसको किसी योजना का लाभ नहीं मिला हो, यानी कि आपके पुरजोर प्रयास हैं भी हर पंचायत वासी हर योजनाओं से लाभार्थी हो। सरपंच साहब, बात करते हैं अपने विकास के मुद्दे पे आते हैं तो रोड की बात करते हैं, तो ग्राम पंचायत के अंदर रोडों की क्या दशा है अभी?
रोडों की दशा बहुत ही अच्छी है हमारे यहाँ पे।
जी।
हमारे पिछले कार्यकाल में हमने हमारे जो स्थानीय एमएलए माननीय किरण जी माहेश्वरी जो मंत्री थी, कैबिनेट मंत्री थे, पीएचडी मिनिस्टर भी रहे और उच्च शिक्षा मंत्री रहे, उनका भी काफ़ी हमारे यहाँ सहयोग रहा।
जी जी।
और हमारे इस पाँच साल के कार्यकाल में हमने यहाँ पे छः डामर रोड विभाग के द्वारा बनाई। एक पंचायत में छः डामर रोड है, साढ़े सात करोड़ की खाली डामर रोड ही बनाई है हमने हमारी पंचायत में।
क्या बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
तो बहुत ही अच्छी व्यवस्था है रोडों के मामले में। पूरी पंचायत में आप घूम जाओ, कहीं भी आपको कच्चा नहीं मिलेगा, एक भी जगह आपको ये कच्चा नहीं मिलेगा कि इसके बाहर कच्चा है।
जी चौधरी साहब, आप युवा सरपंच हो, ऊर्जावान भी हो, शिक्षित भी हो, शिक्षा के प्रति क्या ध्यान रहता है आपका?
शिक्षा के प्रति तो देखो हमारा यही ध्यान रहता है कि पंचायत में कोई भी बच्चा शिक्षा के अभाव में नहीं जाए या कोई अनपढ़ नहीं रहे, क्योंकि हमारी पूरी टीम जो हमारी वार्ड पंचों की टीम है, हमारे युवा कार्यकर्ताओं की टीम है, बहुत ही ध्यान देती है इस पर और हिंदुस्तान जिंक के द्वारा भी हमारा नन्हे बच्चों के लिए आंगनवाड़ियों में नंदघर बनाए गए हैं। तीन नंदघर हमारे ऑलरेडी पंचायत में बना चुके हैं और आंगनवाड़ी अभी एक माताजी खेड़ा मेरा गाँव है छोटा सा, उसमें भी आंगनवाड़ी नहीं थी तो हमने वीडियो साहब से विकास अधिकारी जी से बात करके और अभी आंगनवाड़ी भी सैंक्शन करा दी है। कोटड़ी और माताजी खेड़ा में भी हमारी आंगनवाड़ियाँ कार्यरत है। स्कूल की बिल्डिंगों की बहुत अच्छी दशा है। मेरे कार्यकाल में पीपावास में दो हॉल बनाए हैं और कोटड़ी जो सीनियर स्कूल है वहाँ पे एक पूरी बिल्डिंग जिसमें विथ लेबोरेटरी, सात कमरों की लेबोरेटरी और पूरा हमने वहाँ काम करवाया और अभी बहुत ही अच्छी हालत है शिक्षा के स्तर पे भी हमारी, कोई भी बच्चा अनपढ़ नहीं रहेगा, ये हमारा पूरा प्रयास है।
जी।
और खेलों के क्षेत्र में भी स्कूल में पूरा हमारा बढ़िया ग्राउंड है, पूरी लेबर हमारी वहाँ चलती है, नरेगा की पूरा ग्राउंड को क्लियर कर रखा है, कोई बबूल का एक पेड़ नहीं है। और स्कूल में भी अभी हमारी योजना चल रही है, मैं कोशिश कराऊँगा एक मिनी स्टेडियम की व्यवस्था हो जाए।
क्या बात, बहुत अच्छी बात है सरपंच साहब। तो सरपंच साहब, बालिका शिक्षा के प्रति समाज को क्या संदेश देना चाहते हो आप?
बालिका शिक्षा के प्रति तो देखिए, मैं समाज को आपके चैनल के माध्यम से, आपके माध्यम से यही संदेश देना चाहता हूँ कि कोई भी बालिका, जो अभी आज को ताज़ा उदाहरण बताता हूँ, अभी तीन दिन पहले ही हमारे पड़ोस की एक पंचायत है काबरा, छोटा सा गांव है, उसकी एक बच्ची है भावना जाट, उसका ओलंपिक में सिलेक्शन हुआ है पैदल चाल में।
जी। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है।
तो अगर एक बच्ची निकल के आई है इस छोटे से गांव से और पूरा प्रदेश का नाम, हमारा एरिया का ही नहीं, हमारा पूरा प्रदेश का नाम उसने रोशन किया है और एक ओलंपिक में सिलेक्शन होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो मैं लोगों को यही संदेश दूंगा कि बालिकाओं को आप कोई भेदभाव नहीं करें और बच्चियां बच्चों से कोई कम नहीं है। अपनी जो एक आपने सब लोगों ने मूवी देखी है, दंगल मूवी का डायलॉग है कि मेरी छोरी छोरों से कम है क्या, तो फिर मेरा यही कहना है कि आप लोग भी जिस तरह उस बच्ची ने नाम किया है उसके साथ में सात छः सात और बच्चे हैं उस गांव की जो भी अच्छा प्रदर्शन कर रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, कम नहीं है, ठीक है।
और एक सोनल सुखवाल अभी कल उसका भी एशियन गेम्स में वर्ल्ड यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन हुआ है। तो मैं लोगों को यही कहना चाहूँगा कि बच्चियाँ बहुत ही नाम रोशन कर सकती है और बच्चियाँ अपने करियर पे बहुत ध्यान देती है। तो लोगों को यही संदेश दूंगा कि बच्चियों को हमेशा पढ़ाएं और उनकी पढ़ाई नहीं छुड़वाएं।
जी। बहुत अच्छी बात की चौधरी साहब आपने बच्चियों के प्रति, और स्नेह और प्यार भी आपके प्रति आपने कहा है। सरपंच साहब, बात करते हैं अपने नशे की। नशा कितना है अपनी पंचायत के अंदर, क्या पैर पसार रहा है और उनकी उसकी रोकथाम के लिए आप क्या करोगे सर?
देखिए, नशे में तो आज के बहुत सारे युवा ऐसे हैं जो नशे में डूब चुके हैं पूरी तरह से, चाहे उसमें सिगरेट हो, गांजा हो, कोई भी कई तरह के नशे हैं, दारू हो, लोग बाग पूरी तरह से डूब चुके हैं।
लिप्त हो।
और कई लोग, अब मैं हमारे यहाँ की भी व्यवस्था बताऊँ आपको तो कई सारे लोग हैं जो असामाजिक तत्व हैं, तो शाम के टाइम में जैसे विद्यालय की बाउंड्री फदक के विद्यालय के अंदर चले जाएंगे, वहीं बोतलें फोड़ेंगे, तो ऐसे लोगों को उन्होंने कार्रवाई भी की है। हमने एक चौकीदारी पुलिस वालों को भी बोल के थानेदार साहब से, सीआई साहब से बोला और उन्होंने भी गश्त बढ़ाई है। तो कई सारी नशाखोरों में लोग लिप्त हुए हैं। तो हमारी युवा टीम जो है, हमारे युवा वार्ड पंच लोग हैं, वो भी लोगों को जाकर घर घर जाकर संदेश दे रहे हैं और वो बता रहे हैं कि भाई नशा छोड़ो, नशा छोड़ने के बाद आपका जीवन बहुत ही सही हो जाएगा, इसलिए पूरा प्रयास किया जा रहा है हमारे।
जी। सरपंच साहब, सरपंच होने के नाते सरपंच का मुख्य दायित्व क्या और सरपंच को किस प्रकार से काम करना चाहिए सर?
देखिए, सरपंच का मुख्य दायित्व तो मैं आपको बता दूं कि सरकार की, केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की जो भी योजनाएं हैं उनसे कोई वंचित नहीं रहे पूरी पंचायत में, और बिना भेदभाव के जो रीजनेबल आदमी है, जो डिजर्व करता है उस चीज़ को, उसको आपका ये दायित्व बनता है कि आप बिना भेदभाव के लोगों तक पहुंचाएं।
जी। जी जी।
और जैसा मैं मेरे पिछले कार्यकाल में, मेरी वाइफ के कार्यकाल में भी मैं आपको बताऊं तो हम लोगों ने 400 पट्टे बनाए और 400 पट्टे बनाए तो बिल्कुल हमने जो रीजनेबल हमारी जो रसीद करती है उसी में बनाए।
बहुत अच्छी बात।
बाकी लोग बागों में सीधा तौर से बहुत करप्शन था, पहले लोग बाग पैसा लेते थे, सब करते थे, लेकिन हमारा यही दायित्व तो है कि बिना भेदभाव के हम लोगों तक पूरा ये नहीं देखते कि ये हमारा है, इसने वोट दिया, ये नहीं दिया, वो वाला हमारा काम है नहीं शुरू से। इसीलिए जनता ने हम पे दोबारा विश्वास किया है कि भाई ये सरपंच ऐसा है जिसने हमारे साथ कोई भेदभाव नहीं किया और हमारा काम करता है। तो हमारा यही दायित्व है कि भाई सब योजनाओं का लोगों तक फायदा पहुंचाएं और पूरा बिना भेदभाव के पार्शियलिटी से हम हमारा काम करें।
बहुत अच्छी बात की सरपंच साहब आपने भी, आपने पीछे कार्यकाल में कोई कमी नहीं छोड़ी और किसी से भेदभाव नहीं किया, इसी का फल दूसरी बार सरपंच चुनने का है। तो सर आप जीत का श्रेय किसको देना चाहोगे?
देखिए, जीत का श्रेय तो मैं कार्यकर्ताओं को दूंगा, मेरे गांव की, मेरी पंचायत की जनता को दूंगा, मेरे युवा साथियों को दूंगा, मेरे बड़े बुजुर्गों को दूंगा, जिन्होंने पूरा विश्वास किया हमारे ऊपर।
जी।
और ये विश्वास को हमारा कर्तव्य है कि ये बना रहे हमारा विश्वास पूरा। और बाकी तो पूरे कार्यकर्ताओं को ही श्रेय दूंगा, मैं अपने आप में अकेला कुछ नहीं कर सकता हूँ।
जी।
जो पूरी टीम है मेरे युवाओं की, महिलाओं की, बुजुर्गों की, उसी की वजह से हमारे सफलता मिली है।
चौधरी साहब अपने बात करते हैं, जीत की श्रेय की बात आपकी हुई, आपने ग्राम पंचायत की जनता को दिया, तो हाँ, उस जनता का आभार किस प्रकार से व्यक्त करना चाहते हो सर आप?
जनता का आभार तो देखिए यही व्यक्त करना चाहता हूँ, जो आशीर्वाद उन्होंने दिया है वो आशीर्वाद हम पर बना रहे और हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि हम इस विश्वास को नहीं तोड़ें।
जी।
और पूरी तरह से मैं और मेरी पूरी टीम, मेरे पूरे वार्ड पंच, सभी लोग, सचिव हो जाए, हमारे पंचायत सहायक हो जाए, पूरी स्टाफ हो जाए, सभी लोग यही प्रयास करेंगे कि अच्छे से काम हो पंचायत और एक निर्मल ग्राम पंचायत बन के लोगों के सामने एक उदाहरण पेश करे कि हाँ, एक ज़िले के अंतिम छोर पर एक पंचायत है जिसमें भी विकास का नया मॉडल पेश हुआ है और हमने पूरी पास ली।
जी।
आप अगर यहाँ बस स्टैंड के पास देखा होगा, आप निकले होंगे तो हमारे यहाँ पे डबल रोड हमने बनाई है, एक उद्यान वगैरह, और शायद ये ऐसी पहली पंचायत होगी जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से 50 किलोमीटर दूर होने के बाद भी एक जिले के लास्ट छोर पे और विकास का इतना बढ़िया नज़ारा है कि डबल रोड है, उसके बीच में डिवाइडर है, रोड लाइटें हैं और सारी हमारी व्यवस्था अच्छी है।
जी जी। बहुत बहुत अच्छी बात है।
तो हमारा यही कहना है कि हम तो इससे भी ज़्यादा करके बताएंगे।
अभी बात हुई और अभी आपने सुना चौधरी साहब से, चौधरी साहब की जुबानी सुना आपने। अभी ग्राम पंचायत के अंदर जो भी समस्याएं पहले से भी है या अभी भी नई कोई समस्या आती है, कोई जन कल्याणकारी योजनाओं से वंचित चल रहा है, उसको जल्द से जल्द प्रभावी रूप से लाभ दिया जाएगा। देखते रहें राष्ट्र।